हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा नया टॉपिक है federal assembly of Swiss constitution. तो आज स्टार्ट करते हैं आगे की वीडियो। इंट्रोडक्शन देखते हैं। Federal assembly is a Switzerland federal legislature. जो Federal assembly है स्विट्ज़रलैंड की, उसको फेडरल लेजिस्लेचर कहते हैं। लेजिस्लेचर मतलब होता है जो लॉ बनाते हैं। तो जो Federal assembly है वो क्या करती है, लॉ मेकिंग का भी काम करती है, इसीलिए इसको फेडरल लेजिस्लेचर भी कहा गया है। ठीक, तो सेकंड पॉइंट देखते हैं इसका। लिखा है federal assembly was created in 1848 with the rise of Switzerland as a federal state. जो Federal assembly है वो सबसे पहले 1848 में बनाई गई थी। उसी समय स्विट्ज़रलैंड को एक फेडरल स्टेट भी माना गया था। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, federal assembly is a bicameral legislature. जो स्विट्ज़रलैंड की असेंबली है उसको बाई कैमरल लेजिस्लेचर कहते हैं, क्योंकि इसमें दो हाउसेज हैं, एक अपर हाउस है, एक लोअर हाउस है। ठीक, और अपर हाउस को नेशनल काउंसिल कहते हैं, लोअर हाउस को काउंसिल ऑफ स्टेट कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट दिया है executive elect from federal assembly. जो एग्जीक्यूटिव है वो Federal assembly के द्वारा इलेक्ट किए जाते हैं और इनका काम क्या होता है कि जो भी लॉ बनता है उसको आगे अच्छी तरीके से फॉलो कराना होता है। ठीक, नेक्स्ट पॉइंट है needed referendum for amending constitution. अगर कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ भी अमेंड करना हो तो उसके लिए आपको रेफरेंडम चाहिए, पहले जनता से पूछना चाहिए, उसके लिए वोट लेना चाहिए जनता से, उसके बाद आप अमेंडमेंट कर सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशन में। तो आगे देखते हैं। अब लिखा है features of Swiss federal assembly. इसका फर्स्ट पॉइंट लिखा है federal assembly is a Switzerland federal legislature, जो कि अब बता चुकी हूँ मैं अभी। ये टू हाउसेज हैं, बाई कैमरल है, इसलिए इसको टू हाउसेज कहा गया है। इसमें कौन कौन से हाउसेज हैं, पहला है नेशनल काउंसिल और दूसरा है council of state. National council में कितनी सीट है, 200 सीट्स हैं, और काउंसिल ऑफ स्टेट में 46 स्टेट है। जिस तरह इंडिया में लोकसभा और राज्यसभा होता है, सेम यहाँ पे नेशनल काउंसिल और काउंसिल ऑफ स्टेट है। ठीक, member of both houses represent the canton. जो मेंबर्स होते हैं काउंसिल ऑफ स्टेट के और नेशनल काउंसिल के, वो किसको रिप्रेजेंट करते हैं, कैंटन्स को। कैंटन्स मतलब होता है स्टेट। और इनका टेन्योर मतलब इनका जो वर्क करने का काम होता है वो सिर्फ फो, फोर ईयर का होता है। Both have a equal power, दोनों हाउसेस के पास इक्वल पावर होती है।
नेक्स्ट पॉइंट दिया है नेशनल काउंसिल लोअर चैम्बर और council of state upper chamber. National council को लोअर चैम्बर कहते हैं और काउंसिल ऑफ स्टेट को अपर चैम्बर कहते हैं। लास्ट पॉइंट देखते हैं इसका। In national council seat are administered relative to population. जो नेशनल काउंसिल है उसमें जो सीट होती है वो पॉपुलेशन के थ्रू दी जाती है, मतलब जितनी पॉपुलेशन होगी उसके हिसाब से सीटें नेशनल काउंसिल को दी जाती हैं। Every canton has two seat in council of state. जो काउंसिल ऑफ स्टेट है उसमें क्या होता है कि हर कैंटन को टू सीट दी जाती हैं, except of six half canton. बस आ, किसको छोड़ के, जो सिक्स कैंटन्स हैं उनको छोड़ के। जो सिक्स कैंटन्स हैं उनमें खाली वन सीट दी जाती है। जैसे कि काउंसिल ऑफ स्टेट में फोर्टी सिक्स सीटें हैं और इसमें से सिक्स सीटें को वन वन सीट दी जाती है और बाकी जो सीटें हैं उनको टू सीट, बाकी जो कैंटन्स हैं उनको टू सीट दी जाती हैं। नेक्स्ट स्लाइड देखते हैं इसमें यूनाइटेड Federal assembly. जो Federal assembly है इसमें क्या होता है कि ये इसका एक फीचर है यूनाइटेड Federal assembly. जब दोनों हाउस एक साथ बैठती हैं और कोई डिस्कशन करती हैं किसी टॉपिक पे या किसी लॉ को बनाने के लिए या कोई स्पेशल अनाउंसमेंट करना होता है उसके लिए, तो ये लोग एक साथ ज्वाइंटली बैठ लें बैठते हैं, इसलिए उन्हें यूनाइटेड Federal assembly कहा जाता है। तो नेक्स्ट इसका पॉइंट देखते हैं जो कि मैं अभी बता चुकी हूँ। On occasion of two on occasion of two houses sit jointly as the united federal assembly. जब दो हाउसेज एक साथ बैठेंगे तो उन्हें क्या बोलते हैं, united federal assembly. This is done to elect of the federal council and federal chancellor, the federal जज एंड अ जनरल। ये कब बैठते हैं, जब हमें इलेक्ट करना पड़ता है। किसको इलेक्ट करना पड़ता है, फेडरल काउंसिल के मेंबर को इलेक्ट करना पड़ता है या फेडरल चांसलर को इलेक्ट करना पड़ता है या फिर जजेस को या किसी एक जनरल जनरल पोजीशन के लिए इलेक्ट करना पड़ता है। इसलिए तब हम क्या करते हैं, यूनाइटेड Federal assembly बैठाते हैं। ये जो यूनाइटेड Federal assembly है इसका एक ये मेन फीचर है, ये क्या करती है, ये पार्डन इशू करती है। जिस तरह इंडिया में प्रेसिडेंट खाली पार्डन इशू कर सकता है, सेम उसी तरह यूनाइटेड असेंबली स्विट्ज़रलैंड में पार्डन इशू कर। सेंड टू स्पेशल अनाउंसमेंट, इसमें जो है कि जो Federal assembly है वो कोई अगर स्पेशल अनाउंसमेंट करना पड़ता है तब ये ज्वाइन करके एक यूनाइटेड Federal assembly के थ्रू बताती है।
Arbitrate in the event of conflict between authorities. अगर हमें किसी आ, किसी फेडरल अथॉरिटीज़ किसी अधिकारियों के बीच में अगर कोई कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है तो उसको बातचीत से समझाने के लिए इनका गठन होता है। ठीक, तो थैंक्स फॉर वॉचिंग. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करिएगा।